कुछ परीक्षाएं ली गई गुरु नानक के द्वारा। अंगद जो बाद में इस नाम से प्रसिद्ध हुए, जो पहले बाई लैणा बनकर उनके शिष्य बने थे, उनकी भी उन्होंने कड़ी परीक्षा ली, क्योंकि उनको आगे गादी दी, अपनी गादी। उनको दो बेटे थे, श्रीचंद लक्ष्मीचंद, उनको वो गादी नहीं दी। बीवी ने भी बहुत समझाया था कि अपने बच्चे हैं, उनको मिलना चाहिए, उनको गादी मिलनी चाहिए। पर गुरु नानक को पता था कि सच्चा वारिस कौन। गुरु नानक ने कहा नहीं, जो हकदार है, यानी जो संभाल पाए, गुरु की आज्ञा अनुसार चला पाए, जिसका मन अपनी बातें, अपनी महत्वाकांक्षाएं पूरी करना चाहता है, वो संगत को नहीं संभाल सकता। संगत को यानी सत्संग में आने वाले लोग जो थे उनको वो नहीं संभाल सकता, वो अपनी महत्वाकांक्षा पूरी करना चाहेगा। ऐसे लोगों के हाथ में गादी नहीं देनी है। तो उन्होंने बहुत सारी परीक्षाएं ली। एक बार संगत में बैठे हुए थे तो एक बिल्ली चूहा लेकर वहां से गई और मुंह से चूहा गिर गया था, डरकर वो चूहा फेंक कर चली गई। गंदा आधा कुचला हुआ चूहा उधर पड़ा हुआ है और गुरुजी ने कहा कि इसको उठा के फेंको। अब हर एक सोच रहा कौन उठाए, वहां जो बैठे हुए लोग हैं। श्रीचंद को कहा इसको उठाकर फेंको। उसने कहा इसके लिए थोड़ा बंदोबस्त करना पड़ेगा, कुछ लाना पड़ेगा, कुछ चीजें लानी पड़ेगी, तब हम हटा सकते ना। दूसरे ने कहा कि ये तो हम नहीं करेंगे, क्योंकि मन में था कि हम तो बेटे हैं गुरु नानक के, हम ऐसा गंदा छोटा काम क्यों करें, हमारी साख है तो हम ऐसा काम क्यों करें। मगर भाई लेना था, उन्होंने तुरंत उस आज्ञा का पालन करके उस चूहे को उठाया, क्योंकि घिन आती है ना, ये पैटर्न भी होता है, लोगों के अंदर पैटर्न भी होता है, और पैटर्न के बाहर कोई जाता नहीं जब तक कोई ऐसा फोर्स नहीं होता जिसके प्रति प्रेम है, भक्ति है, तब तक तो लोग अपने पैटर्न से बाहर नहीं आते। तो वे उठे और उस चूहे को उठाकर वहां का फर्श साफ कर लिया। ऐसी कई घटनाएं हैं जो बताई गई है। कभी लोटा उन्होंने फेंक दिया कीचड़ में और कहा लोटा निकाल कर दो गंदगी से, और कोई तैयार नहीं हो रहा है। किसने नए कपड़े पहने हैं, किसी को घिन आती है, कोई किस कारण से, कोई किस कारण से। मगर भाई लहणा ने तुरंत वह काम करके दिया।
बाकी बेटे सोचते रहे, वो समझ नहीं पाए कि इसके पीछे क्या मकसद था, क्या कारण था। भाई लैणा ने तुरंत वो चूहा हटाया, कोई गिन आई भी हो मगर आज्ञा, प्रेम इतना ऊपर था, इतना ज्यादा था, तो वह गिन, वह नफरत बाजू में हट गई। पैटर्न्स ऐसे ही टूटते हैं, कोई प्रयोग ही नहीं करे, कैसे कोई पैटर्न तोड़ सकता है। गुरु नानक ने तब कहा कि पानी बरसता है ऊंचाइयों पर भी उतना ही बरसता है, नीचाइयों पर भी उतना ही बरसता है, मगर टिकता कहाँ है? नीचे टिकता है। अहंकार ऊपर होता है, वहां पानी नहीं टिकता। गुरु की आज्ञा थी मगर अहंकार है तो गुरु की आज्ञा बाजू में रह जाती है। ऐसे लोग कैसे कल्याण कर सकते किसी और का, कैसे वो गादी संभाल सकते हैं। तो ये कुछ परीक्षाएं ली गई गुरु नानक के द्वारा। गुरु नानक अपना एमएसवा छोड़ने के पहले भाई लैणा को भाई शब्द यूज किया जाता है उस भाषा में, सर करके, रिस्पेक्ट के लिए आदर का एक सूचक शब्द था भाई। तो भाई लैणा को उन्होंने एक दिन बुलाया, गादी पर बिठाया, संगत के सामने अपनी सीट पर बिठाया, नारियल और उनकी जो पोथी थी, जो भी लिखे गए थे, श्लोक लिखे गए थे गुरुमुखी भाषा के, उनकी जो वाणी थी वो जो लिखे गए थे, वह पोथी, नारियल, एक सिक्का सब उनके पांव पर रखा, उनके पांव पड़े, वे उनके पांव पड़े और संगत को बताया कि अब ये आगे ये गादी संभालने वाले हैं, जैसे आप रिस्पेक्ट करते थे गुरु नानक को वैसे इनको करने वाले हैं। ऐसा बताकर उन्होंने पहले ही वह कार्य पूरा किया और मरने के एक दो दिन पहले उन्होंने भाई लैणा को कहा कि उनका नाम उन्होंने गुरु अंगद करके रखा। अंगद यानी जो अंग है, गुरु का जो अंग है, हिस्सा है, गुरु अंगद करके उनका नाम रखा। भाई लैणा ने गुरु अमरदास को अपना उत्तराधिकारी बनाया। गुरु अमरदास ने गुरु रामदास को सीट दी, गादी दी। गुरु रामदास ने अर्जुन देव पांचवें गुरु जो थे, जिन्होंने एक बहुत बड़ा कार्य किया, गुरु ग्रंथ साहब को तैयार करवाया। गुरुदास अपने एक शिष्य के साथ मिलकर सभी संतों की वाणी को एकत्र किया, कैटेगराइज किया।
सामने लाया लोगों के। गुरु ग्रंथ साहब तैयार हुआ। पांचवें गुरु जो थे, ऐसे दस गुरु हुए। सिख जो है इन दस गुरुओं में आस्था रखते हैं, गुरु ग्रंथ साहब में आस्था रखते हैं। गुरु अर्जुन देव पांचवें गुरु थे जिन्होंने ये है बहुत बड़ा कार्य किया। उसके बाद गुरु हरगोविंद, फिर गुरु हर राय, फिर गुरु हर किशन, फिर गुरु तेग बहादुर और दसवें गुरु गोविंद सिंह। ऐसे दसवें जो गुरु थे गुरु गोविंद सिंह, उन्होंने सिख लोगों को खालसा शब्द नाम दिया। ये खालसा कहलाएंगे। खालसा का अर्थ है प्योर वन, जो पवित्र है, जो प्योर है, खालिस है, खालसा है, प्योर है, ऐसा नाम दिया। और जब लोग मिलते हैं वो आपस में कैसे ग्रीट करते हैं, Vaaheguru ji ka khaalasa, Vaaheguru ji ki fateh। यानी जो वाहेगुरु का, ईश्वर का खालसा है, सिख है, शिष्य है, बंदा है, वह कारण बनता है। गुरु की ही जीत हो, Vaaheguru जी की ही फतेह हो, ऐसे करके वो मिलते हैं आपस में कि उसी शिक्षाओं पर चलना है। गुरु गोविंद सिंह ने आखिरी गुरु करके डिक्लेयर किया कि अब इसके बाद गुरु ग्रंथ साहब ही गुरु होंगे, जो पुस्तक था यही आगे गुरु होगा। उसके बाद गुरु गादी के लिए, गुरु गादी के लिए गुण रखने वाला जब कोई नहीं होता तो संगत का कैसे कार्य हो, यानी जो सत्संगी है वो कैसे कार्य करे, वरना बिना गुरु के फिर सब बिखर जाएंगे। तो गुरु गोविंद सिंह ने वहीं पर ही स्टॉप किया, गुरु ग्रंथ साहब को गुरु करके डिक्लेयर। अब ये गुरु ग्रंथ साहब ही गुरु होंगे, इसकी शिक्षाओं को, इसके पठन के साथ ही संगत जो है वह कार्य करेगी और संगत में ही गुरु होंगे। संगत को महत्व दिया गया, यानी ग्रुप को, ग्रुप को महत्व दिया गया, संगत को महत्व दिया गया कि अभी गुरु को ढूंढना है तो संगत में ही ढूंढना और कहीं बाहर ढूंढने की आवश्यकता नहीं है। उस वक्त की आवश्यकता अनुसार गुरु गोविंद ने यह बात डिक्लेयर की। कभी ऐसा हो, खालसा कैसा होगा जिसके पास केस है, पांच क शब्द उनको दिए, केस यानी बड़े बाल वो रखते हैं। आप जानते हैं युद्ध का समय था, वे भी कर्मकांड बनाए गए तो उस वक्त युद्ध को ध्यान में रखते हुए, सिर पर चोट पड़ती है, प्रहार होता है, सिर कैसा हो अपने आप को बचाने के लिए तो केस रखने के लिए कहा गया, केस नहीं काटे जाएं। कड़ा पहनते हैं, कंगन कलाई में, उस वार को रोकने के लिए, तलवार के वार को रोकने के लिए भी ये कुछ निशानियां दी गई कि खालसा है तो उसकी ये निशानियां हैं। कच्छ है, कृपान है, कंगा है, कड़ा है, ये निशानियां उनको दी कि ये पहनना या इन चीज़ों को धारण करना हर सिख का कर्तव्य है। और हमेशा संगत को कहा गया अपने अंदर गुण लाओ, गुणों को बढ़ाओ, ताकि माया तुम्हें कभी उकसा न पाए। जिस बॉडी में गुण नहीं है, माया को थोड़ा सा भी देख लिया तो उकसा जाता है, उसमें अटक जाता है, फंस जाता है। तो गुरु आज्ञा में रहने वाला होगा, गुणों को तैयार किया होगा, अभ्यासी होगा, तो माया को देखकर भी अटकेगा नहीं। वरना कोई अटक जाए, खड्डे में गिर जाए, यात्रा ही बंद हो जाए तो बड़ा नुकसान हो जाए। तो सिख को उस तरह तैयार किया गया, खालसे को उस तरह से तैयार किया गया, उनको कुछ निशानियां कंपलसरी दी गई ताकि लोगों को पता हो कि वे सिख है, शिष्य है गुरु नानक के, 10 गुरुओं में आस्था है, गुरु ग्रंथ साहब में उनकी आस्था है, उसी आधार पर उन सबको जीना है, संगत में गुरु को तलाशना है। ऐसी कुछ शिक्षाएं अलग-अलग 10 गुरुओं के द्वारा समय-समय पर, क्योंकि वह समय युद्ध का बड़ा समय था। बाबर थे या सिकंदर लोदी थे या अकबर भी आए, शाहजहां भी आए, औरंगजेब भी आए, वो सब काल था, वो पीरियड था मुगल बादशाहों का, जिनसे युद्ध करनी पड़ी थी अलग-अलग गुरुओं को, उनको सेना तैयार करनी पड़ी, उनको तलवारों की प्रैक्टिस करनी पड़ी। उस काल के अनुसार कुछ बातें लाई गई। मगर आज की तारीख में क्या करना है, हर एक मनन चिंतन करेगा, उन सब चीज़ों का फायदा उठा पाएगा। ये सब बातें आज आपको बताई गई। क्यों जो बोले सो निहाल कहा गया? क्योंकि सतनाम का अर्थ पहचान लिया है, लक्ष्य जीवन का कुलमूल उद्देश्य पता है, तभी यह हो पाएगा। कई सारी कहानियां आपको बताई, कैसे यू टर्न आया और कैसे उन्होंने घोषणा की कि कोई हिंदू नहीं है, कोई मुसलमान नहीं है, क्योंकि उस वक्त लोग इसी में ही उलझे हुए थे, हम हिंदू, हम मुसलमान, तुम क्षत्रिय, हम ब्राह्मण। तो ऐसी बातों से निकालने के लिए किसी की यह घोषणा अति आवश्यक थी। आज आपको क्या घोषणा करनी है, यह समझ अगर हमें प्राप्त हो तो इस प्रवचन का आप पूरा लाभ ले पाओगे। तो सभी बातों पर गहराई से मनन किया जाए। जप किया जा रहा है तो सही किया जा रहा है कि नहीं, हुक्म पर चल रहे हैं तो हुक्म सुनना अपने अंदर से हमें आ गया है कि नहीं, लंगर में मिल बांटकर खाना पीना जीना हमने शुरू किया है कि नहीं, आत्मस्वरूप का चिंतन कर रहे हैं कि नहीं, और पठन कर रहे हैं कि नहीं, दुख को दवा समझ रहे हैं, अपने गुणों का विकास करने के लिए कार्य कर रहे हैं, तो असली सिख बने, सच्चे सिख बने। आज गुरु नानक की जीवन आपके सामने रखी गई और उनकी सिखावनियाँ आपके सामने रखी गई, उसका फायदा आप ज़रूर लेंगे। यहाँ आकर जो सेवा का मौका दिया उसके लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। Happy thoughts.
इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। साथ ही अपने अभिप्राय हमें कमेंट करके जरूर बताएं। Happy Thoughts Tejgyan और Sirshree tejgyan चैनल को आज ही सब्सक्राइब करें और लेटेस्ट अपडेट्स सबसे पहले पाने के लिए बेल आइकन को दबाएं। धन्यवाद।